So guys welcome back to my YouTube channel. ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। इस वीडियो में बेसिकली हम समझेंगे जो इलेक्ट्रिक मोटर है वो होता क्या है, और मैं आपको इस वीडियो में काफ़ी सारे ट्रिक्स एंड टिप्स भी दूंगी जिसके बेसिस पे आप इस टॉपिक को लाइफ टाइम लर्न रख पाएंगे और आपको कोई भी मिस्टेक नहीं होगी इलेक्ट्रिक मोटर या जनरेटर के अंदर। ठीक है, तो चलिए वन बाय वन चीज़ों को डिस्कस करना स्टार्ट करते हैं। और चलिए देखिए, सबसे पहले इलेक्ट्रिक मोटर होता क्या है। इलेक्ट्रिक मोटर एक ऐसा डिवाइस होता है जो इलेक्ट्रिकल एनर्जी को मैकेनिकल में चेंज करता है। अब कई बच्चों को इस चीज़ में प्रॉब्लम होती है कि हम कैसे लर्न रखेंगे, तो इसके लिए देखो सबसे पहली ट्रिक क्या है, ये जो दिख रहा है ई और ये जो दिख रहा है एम, यहीं से ही लर्न कर लो कि ये इलेक्ट्रिकल टू मैकेनिकल में कन्वर्ट करता है। पहली चीज़ डन है सभी को। अब दूसरी चीज़ क्या है, दूसरी चीज़ ये है कि जो ये डायग्राम है, इस डायग्राम में किस तरीके की चीज़ें होती हैं। पहली चीज़ मैंने आपको बता दी कि ये electrical energy to mechanical energy में कन्वर्ट करता है। दूसरी चीज़, अगर आपसे पूछे इलेक्ट्रिक मोटर का प्रिंसिपल क्या है, किस प्रिंसिपल पे ये वर्क करता है, तो आपको याद रखना है जो इलेक्ट्रिक मोटर है वो फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल पे बेस्ड है और जो इलेक्ट्रिक जनरेटर है वो राइट हैंड रूल पे बेस्ड है। कैसे याद रखोगे, देखो अगर मैं आपको बोलूं, देखो जो इलेक्ट्रिक मोटर है, electric motor left hand rule पे बेस्ड होता है, जबकि electric generator right hand rule पे बेस्ड है। इसमें आप बेसिकली ऐसे याद रख सकते हो, देखो इलेक्ट्रिक मोटर इलेक्ट्रिक जनरेटर दोनों में ही आर रिपीट हो रहे हैं, तो इस ट्रिक को हम थोड़ा सा इसको चेंज करके बना रहे हैं। कैसे, जिसमें आपको ज़्यादा आर दिखेंगे है ना, उसमें आप राइट हैंड रूल को यूज़ कर लेना, बचे हुए जिसमें एक आर है उसमें लेफ्ट हैंड रूल को आप अप्लाई कर देना। चलो अब इसको समझने की कोशिश करते हैं, इसमें अप्लाई करते हैं कैसे होगा। अब देखो जब ये मोटर है, मोटर है इसका मतलब ये इलेक्ट्रिकल टू मैकेनिकल में कन्वर्ट कर रही है और आपको यहाँ पे करंट की ज़रूरत होगी, इसी वजह से हम यहाँ पर बैटरी का यूज़ कर रहे हैं। बैटरी यहाँ पर बनाई हुई है पहले पॉजिटिव फिर उसके बाद नेगेटिव, ठीक है। इसको भी ऐसे याद रख लेना, बड़ा है इसमें पॉजिटिव, पी से पॉजिटिव, पी से पहले, यानी पहले कौन आएगा, पॉजिटिव आएगा। उसके बाद देखो हमने ये बनाई हुई है, इसे हम कहते हैं कॉइल। कॉइल कैसे बनती है, यहाँ पर देखो एक तो यहाँ पे मैग्नेट होते हैं, मैग्नेट नॉर्थ पोल और साउथ पोल होते हैं। यहाँ पर नॉर्थ रखना है, यहाँ पर साउथ रखना है। जो मैग्नेट होती है उसके डायरेक्शन क्या होती है, नॉर्थ टू साउथ होती है, है ना। अब इसको कैसे याद रखोगे, नॉर्थ टू साउथ डायरेक्शन होती है। नॉर्थ को देखो नीचे वाला जो एन है वो कुछ इस तरीके से बन सकता है और पीछे वाला एस जो है उसके नीचे नीचे वाले वर्ड्स की मैं दिखा रही हूँ आपको, तो जिसमें डायरेक्शन इधर के साइड जा रही है इसका मतलब नॉर्थ से साउथ की तरफ वो एंटर करेगा, ठीक है। <clears throat> आगे ये मैग्नेट फील्ड के बीच में रखा हुआ होता है एक कॉइल। अब कॉइल कैसे बनता है, इंसुलेटेड एक फ्रेम होता है। इंसुलेटेड फ्रेम का मतलब जिसके अंदर कोई करंट नहीं होगा, उस इंसुलेटेड यानी उस इंसुलेटेड फ्रेम के ऊपर क्या करते हैं हम, एक देखो कोई भी वायर के दो एंड होते हैं, है ना, तो एक एंड को वहीं रख लेते हैं, उसको स्टार्ट करते हैं छोड़ के, इस पे लपेटते हैं कॉइल के ऊपर, मतलब इस फ्रेम के ऊपर इंसुलेटेड, और लपेटने के बाद जो लास्ट एंड बचता है उसको ऐसे करके एंड में छोड़ देते हैं। ये बन जाती है हमारी कॉइल। क्या बन जाती है हमारी कॉइल? रेडी हो जाती है। तो इस तरीके से हमारी ये कॉइल रेडी हुई है। इसके बाद इसके जो दोनों एंड है उन दोनों एंड से यहाँ पर रिंग को अटैच करा, और ये कौन सी वाली रिंग है? स्प्लिट रिंग, यानी टूटी हुई रिंग का यहाँ पे यूज करते हैं। देखो स्प्लिट रिंग का यूज करते हैं इलेक्ट्रिक मोटर में और स्लिप रिंग का यूज करते हैं जनरेटर में, ठीक है। Slip ring, generator, split ring, electric motor, ठीक है। चलो इसके बाद क्या याद करना आपको, जो यहाँ पर ब्रशेज है ना बी वन और बी टू, ये जो ब्रशेज हैं स्टेशनरी ब्रशेज है, मतलब इनकी जो डायरेक्शन, मतलब इनकी जो जगह है वो चेंज नहीं होगी, एक जगह पर फिक्स रहेंगे। अगर आपके माइंड में आ रहा है मैम ये ब्रशेस किससे बने होंगे, ये ब्रशेस ना बने होते हैं कार्बन से। और यहाँ पर जो हमने एक वायर लपेटी थी एन नंबर ऑफ टर्न में, वो वायर क्या थी? कॉपर की वायर थी। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद हम देखो एक चीज़ और समझते हैं, यहाँ पर करंट अब ये रोटेट कैसे करेगी, क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज। आपने ये तो लगा दिया, यहाँ पे बैटरी थी पॉजिटिव टू नेगेटिव, इस तरीके से करंट फ्लो है। अब देखो आपको पता है जो मैग्नेटिक फील्ड के डायरेक्शन है यहाँ पर नॉर्थ टू वो क्या है, साउथ है, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। अब अपने लेफ्ट हैंड को इस तरीके से यहाँ पर फॉलो करो कि आपको ये पता चल जाए कि जो डायरेक्शन है वो कैसे होगी। अच्छा, अगर आपको फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल और राइट हैंड रूल नहीं पता है तो उसके लिए मैं आपको वीडियो का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप पहले उसको कंप्लीट देख लेना, उसके बाद इस वीडियो पे जंप करना। चलिए देखो यहाँ पर जो इसकी डायरेक्शन होगी वो क्या होगी, अब डायरेक्शन की बात कर लेते हैं, कैसे पता चला कि रोटेशन क्या होगी। तो ये वाली साइड को अगर मैं लेकर चलूँ ए बी साइड, तो इस पर हम फ्लेमिंग का लेफ्ट हैंड रूल अप्लाई करके देखते हैं। चलो ये मेरा लेफ्ट हैंड है, इस लेफ्ट हैंड को इस तरीके से हमें अपनी फिंगर्स को अलाइन करना है कि हर फिंगर के बीच में 90 डिग्री का एंगल बने। ये फिंगर रिप्रेजेंट करती है किसको, करंट को, ये प्रेजेंट रिप्रेजेंट करती है मैग्नेटिक फील्ड को, ये थंब रिप्रेजेंट करता है फोर्स को। अगर मैं देखूं ये करंट को शो कर रही है, पर करंट हमारा नीचे तो नहीं है, ये फिंगर रिप्रेजेंट कर रही है मैग्नेटिक फील्ड को, इसका डायरेक्शन बिल्कुल ठीक है। तो हमें क्या करना पड़ेगा, देखो यहाँ पर अगर मैं इसको ऐसे चेंज कर दूं तो मैं देख रही हूँ फोर्स नीचे के साइड है, ठीक है। अब इधर वाली साइड पे अगर यही चीज फॉलो करें, फोर्स देखो ऊपर के साइड है, करंट नीचे, मैग्नेटिक फील्ड इधर, कोई दिक्कत नहीं है दोनों पोर्शन में। इसका मतलब यहाँ पे लग रहा है नीचे के साइड फोर्स, यहाँ लग रहा है ऊपर के फोर्स। अगर ये इस तरीके से रोटेट हो रहा है, इसका मतलब ये एरो बिल्कुल करेक्ट है। देखो कैसे कुछ इस टाइप का रोटेशन आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि देखो यहाँ पे फोर्स लग रहा है नीचे के साइड और इधर पे फोर्स लग रहा है ऊपर के साइड, यानी कुछ इस टाइप का फोर्स आप देखने को मिलेगा। और ये कौन सा फोर्स है, ये है आपका देखो जब आपकी घड़ी कैसे चलती है, जो वॉच है उसके रोटेशन कुछ इस टाइप से होती है, इसका मतलब ये क्लॉकवाइज डायरेक्शन है। अगर रोटेशन आपको ऐसा दिख जाए तो ये क्या है, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन होगी, ठीक है। यानी घड़ी की दिशा में क्लॉकवाइज और वॉच के अपोजिट हो जाए तो एंटी क्लॉक, ठीक है। ये डायरेक्शन भी आपको समझ आ गई। और इसी तरीके से जब हमारा आधा रोटेशन कंप्लीट हो जाएगा, यहाँ पे देखो करंट के डायरेक्शन क्या थी, A B B C C D, और इस तरीके से फिर यहाँ पर सर्किट में करंट था। अब यहाँ पर अगर ये आधा रोटेशन कंप्लीट हो जाएगा तो उसके बाद देखो जो स्प्लिट रिंग है वो तो इस वायर के साथ कनेक्टेड है और जो ब्रशेज हैं वो तो कनेक्टेड है नहीं, वो स्टेशनरी अपनी जगह पे रुके रहेंगे। तो यहाँ पर जो हमारा अगला डायग्राम बनेगा वो कुछ इस टाइप से रहेगा। यहाँ पर आप क्या देख पा रहे हैं, देखो मैग्नेटिक फील्ड सेम है, मैग्नेटिक फील्ड के बीच में रखे हैं कौन, कॉइल। कॉइल क्या थी, जब आपने एक इंसुलेटेड फ्रेम के ऊपर एन नंबर ऑफ टर्म में कॉपर वायर को लिपेट दिया था और जैसे ही इसने आधा रोटेशन ऐसे करके कंप्लीट करा तो कंप्लीट करते के साथ ही जो यहाँ पर डीसी था वो इधर आ जाएगा और ए बी जो था वो इधर चला जाएगा, यानी ए बी इस साइड आया और सी डी किधर आ गया, इस साइड चला गया। और यहाँ पर देख रहे हो स्प्लिट रिंग एस वन इधर है, एस टू यहाँ है, तो इन दोनों की जगह भी चेंज हो जाएगी। यहाँ देखो मैंने क्या लिखा हुआ है, यहाँ पर एस वन, यहाँ पर एस टू। और यहाँ पर देखो करंट के डायरेक्शन, क्योंकि पॉजिटिव टू नेगेटिव ही करंट जाता है तो करंट के डायरेक्शन सेम रहेगी, पर फिर भी यहाँ पर कॉइल के अंदर करंट रिवर्स हो गया। कैसे देखो, पहले जा रहा था A to A to B, B to C, C to D, but यहाँ आते आते करंट देखो क्या हुआ, D to C, D to C, C to B, C to B, B to A, B to A, ये सारा का सारा करंट क्या होगा, अपोजिट होगा। बट इस वाले पोर्शन में आप क्या देख रहे हैं, करंट क्या है, कांस्टेंट। इस पोर्शन में करंट कांस्टेंट दिखने का मतलब यह है कि जो करंट यहाँ पर होगा वो करंट कैसा करंट है, डीसी करंट है। यानी कि जो हमने यहाँ पर इलेक्ट्रिक मोटर बनाया है वहां पर हमने कौन से करंट का यूज करा होगा, डीसी करंट का यूज किया होगा। और एक और चीज क्लास, जो डीसी करंट होता है उसकी वोल्टेज होती है 440 वोल्ट और जो एसी करंट होता है यानी अल्टरनेटिंग करंट उसकी वोल्टेज होती है 220 वोल्ट। डीसी करंट यानी डायरेक्ट करंट, इन्वर्टर, बैटरीज, इन सभी में डायरेक्ट करंट होता है जो कि काफी ज्यादा हार्मफुल भी होता है, उसमें कोई फ्लक्चुएशन नहीं होती, ये कांस्टेंट चलता है। पर जो अल्टरनेटिंग करंट है उसके अंदर फ्लक्चुएशंस होते हैं। और ये जो है पॉजिटिव नेगेटिव वाली डायरेक्शन, इसका ग्राफ कुछ इस टाइप का होता है, ऐसे करके ये एसी का ग्राफ होता है, ठीक है। बाकी अगर इसके रिगार्डिंग कोई भी आपका डाउट है, किसी भी तरीके की क्वेरी है तो आप मुझे बता सकते हैं। और बाकी अगर आपको इसका कंप्लीट pdf नोट चाहिए तो आप मेरे telegram channel को ज्वाइन करिए, जहां पर आपको इसका complete working principle, theory, all over सारी चीज़ें आपको वहां पर मिल जाएंगी। I hope so video आपको अच्छा लगा होगा। ऐसी और वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लो। और अगर कोई भी आप मेरे लिए कोई फीडबैक है तो आप फीडबैक दे सकते हैं कमेंट बॉक्स में। Thank you so much watching this video.